प्रेंका गांधी के एंट्री से कॉंग्रेस को फायदा होगा है 2019 लोग सवाज चुनाओ में क्या प्रेंका गांधी कॉंग्रेस पार्टी को फायदा पहुचा सकती है बिल्कुल इससे पार्टी को बहुत फायदा होगा और यूपी में सीटे कुछ बढ़ सकती है लेकिन अभी रावर्ट बाडरा पर एडी की जो कारवाई हुई है उससे उनकी छबी पर कुछ न कुछ प्रभाव पड़ सकता है कोई फटह कैसे पालेगी। क्या एक्सपरेंस है कि उसको राजनी तीम परिंका गांधी के आने से प्रिंका गांधी नहीं गाओग राव उन्टराइब कर ताम मैं गुलामी की वह कर रहाएं यूथ आइकन है इस समय पहले तो वह सिर्फ अमेठी और राइबरेली तक सीमित रहती थी लेकिन उनकी एंट्री के बाद अब वह पूरा ओल ओवर पर इंडिया कवर करेंगी जहां तक और इस बार अगर वो चुनाओं लड़ती है जयसा कि वो प्रचार करती हुए आई हैं कांग्रेस का लगातार उससे फाइदा तो बहुषता है जिस तरह उनको इंद्रा गांधी से कंपेर किया जा रहा है पर मुझे लगता नहीं कि 2019 फाइदा मिल सकते। प्रेंका गांदी को राइबरीली में को फेमस की बहलते आई गोगों वहीं के लोका很 तो बहुत के देख़िंगे क्योंकि हालाकि वो पती है पढ़ेगा जनता इस चीज को देखेगी लेकिन फिर भी मेरे साब से मुझे लगता है कि नहीं पढ़ना चाहिए बिल्कुल होगी क्यों नहीं होगी जब गांधी नाम से उसको वो अपना फायदा उठा रही है तो उसका नुकसान भी तो वाडरा का नाम का वी नुकसान भी तो उठाना पड़ेगा ना उसी परवार की बहु है जनता भरोसा नहीं करेगी क्योंकि ये घुटाले बाजां को ये देश का नहीं सोचता एक परिवार की पार्टी है ये पार्टी देश के लिए इसके बारे में तो बिल्कुत सारी चारो तरफ चर्चाय चल रही है इस बारे में तो उनको तो बहुत जादा नुकसान होने जाने वाला है ये जरूर मैं कह सकती हूं क्योंकि बहुत गोटाले में शामिल रहे हैं तो इसका इफेक्स जरूर पड़ेगा रॉबर्ट वार्टर प्रियंगा गांधी के पती है तो उनको नुकसान प्रियंगा गांधी को नुकसान उठाने ही पड़ेगा क्योंकि वो पारिवारिक चीजे जो आ रही है और बीजे भी इसका और प्रियंगा जड़ेगा है